इर्फा जान, कोट ने फिलहाल सोमवार तक आदेश के जरिये हिजाब पर भगवा गमशा पर बैन लगाया है कहा है अभी उसका इस्तमाल नहीं होना चाहिए फिर से सुनवाई होगी आप कैसे देख रहे हैं इसे देखें ये बहुत अनफॉचनेट है कि कोट्स ने कहा है कि हमारे जो स्कूल है और हमारे जो कॉलेज है इनमें मजभव अलग होना चाहिए in νczasem order है. मजहब को अलग करते हैं और प्षिक्षा को अलग करते हैं जबकि हमारे देश के स्कूलों और कॉलेज़ेस में अलड़ी मजहब है अगर करनाटका की बात करते हैं तो करनाटका की एक भी स्कूल के मिड़े स्कीम में गारलिक यानि लेसन और प्यास नहीं दलता तो क्या वो मजभ नहीं है हमारे करनाटका की स्कूलों में और कॉलेज़ में हमने पूरे देश में देखा है करनाटका में क्या कि हिंदू बच्चे अपना फोर हेड माग अपनी बिंदी पहन के आते हैं हमारे सिख भाई बहन तरबन यानि एक तरबन पेहन के आते हैं हमारे कृषिण बहली बहला हें जो है एक होली थैट पहनते है तो मजभ जो है अलरेडी स्कूलों में है हम देख रहे हैं कि कहीं न कहीं सर्फ परेशानी जो है सर्फ एक मजहब के लड़कियों के सर पे डुपटा रखने से है और जहां तक गौरफ बाटिया जी ने बात की जहां तक गौरफ बाटिया जी ने बात की यहां तक गौरफ बाटिया जी ने बात की कि यह देश कॉंस्टिटूशन यानि समविदान से चलेगा या हमारा देश के politicians हैं बड़े बड़े चाहे राहुल गांदी जी हो प्रियांका गांदी जी हो हमारे अखिलेश यादव जी हो वो constantly अपने मज़ब का प्रचार करते रहते हैं मंदिरों में photo लगके forehead smark लगाके ठीक है वो हिंदू है proud है बहुत अच्छी बात है तो जब वो अपने मज़ब का प्रचार कर सकते हैं और उनको यस देश का सम्विदान अधिकार देता है मजब का प्रचार करने के लिए तो यह अधिकार जो है बाकी यह मुसल्मान लड़कियां जो स्कूलों या कॉलेज़ लो पढ़ना चाहती है उनके लिए भी होना चाहिए बस यह हमारा पॉइंट है जो यह फैसला आया है बिल्कुल सही है और मुझे लगता है इसी को आगे भी कोड को करी फॉरवड करना चाहिए कारण यह कि जब हम एडिकेशन सिस्टम की बात करते हैं तो हमें समझना पड़ेगा जैसे कि एप्रा कह रही थी वह एक और प्रिटिकल ऑगनाईजेशन की ब आज आप हिजाब की दिवांड कर रही है यह दिफ्रिंसियेशन आजाएगा इसको क्यारी फॉरवड किया जाएगा यह कहकर कि आज मैं हिजाब पहनूंगी कल यह भी डिमांड आएगी कि मुझे स्कूल में अलग से नमास पढ़ने की जगा दी जाए फिर कहा जाएगा हमे संडे के नहीं हमें तो फ्राइडे यानी जुम्हे की छुट्टी दी जाए पिर यह भी कहा जाएगा हमारी जो कैंटीन है महाँ पर चिकन मटन हला चिकन मटन क्लबदी की जाए जैसे कि उन्होंने गारलिक और लसन और प्यास का उन्होंने एग्जैंपल दिया उसके बाद यह भी कहा जाएगा कि और कुछ नहीं अब तो काफिरों का स्कूल में आना बंद कर दिया जाए मैं नहीं कहेंगे लेकिन कुछ लोग जो इसको सैयोग नहीं प्रयोग बनाना चाहते हैं वो जरूर इस बात को रखेंगे और अंजना जी 10 सेकंड में और लूँगी क्योंकि कि हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि अगर कोई बच्ची हिजाब नहीं पेहन तीगे जो 18 साल की बच्ची इनके अपनी जहनियात अभी नहीं है इनके माता पिता और बहुत सारे लोग जो इसकी मुखालिफत करते हैं आगे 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 इस चीज़ को बढ़ावा दे र बहनती हूं तो मुझे ट्रोल कर दिया जाता है यह कहकर कि तुम तो मुसल्मान ही नहीं हो एक कारेक्टर सर्टिफिकेट दे दिया जाता है मैं जाने कितनी महतरमा मेरी बहने मुसल्मान बहने दूसरे चैनल पर आपकी चैनल पर बैठकर मुझे कारेक्टर सर्टिफिकेट बचने के लिए बाच्चियां अपनी इज़त बचाने के लिए बुर्खा और हिजाब के जहासे में आ जाती है जहाँ विदेश में मुस्लिम देश में अफगानिस्तान में बेटिया जेल जा रही है लड़ रही है अपने हग के लिए लड़ाई कर रही है कि हमें नहीं पहनन इस प्रकार का तमाशा कर रहे हैं, इस प्रकार की लड़ाई लड़ रहे हैं, जो कि बुर्खा और हिजाब मुसल्मान की इसलाम के पाच प्रिंसिपल्स में उसे भी एक नहीं है, हिजाब ना ही कभी इसलाम की आइडेंटिटी था, ना है और ना कभी होगा, अच्छी सोच आ कि एडिकेशन को हैंपर मत करो भिजाब और बुर्खे के नाव